नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है कगरण और स्वाकत है आज किस वीडियो में जहां हम बात कने वाले हैं वर्जिन हाइपर लूप 1 के बारे में वर्जिन हाइपर लूप 1 क्या है मैं बताता हूँ आपको इमाजिन मॉंबई से पूना आपको जाना हो और मातर 23 मिनट में आप करवा पाईगी और स्पीड होगी एक हजार किलोमेटर पर आर से भी ज्यादा यह कैसे पॉसिबल है क्या यह चीज है वो मैं आपको बताता अभी यह क्या है पॉड बेस ट्रांस्पोर्टिशन सिस्टम है वर्जिन उन्होंने एक्वाइर किया माहरास्ट्रा में मॉंबई से पूना रूट जो है उन्होंने पकड़ा है और इसके अलावा देश है यूएसे और जहां मैं हूँ अभी यूएई यहां पे भी यूए म यह मेट्रो के फियर के आसपास की चीज होगी मतलब ऐसा कोई फ्लाइट का खर्चा नहीं इसका जो टिकिट होगा वो मेट्रो की फ्राइज के साब से होगा कैसे काम करती है क्या कॉंसेप्ट है अंदर जो है वैसे तो यह कुझ है कॉंसेप्ट है तो आपको एक्जाक्ट यहां पाइब कर तक में नहीं सीसों नहीं मिलने वाली है और फिर भी मोटा मोटी आपको अंदाज़ा लग जाएगा तो उसकी बात करता हूँ मैं अंधर चलके क्या जीजे है कैसे काम करेगी तो अब मैं आपको इक किसे काम कर गी तौब अब आपको बीद कम हो तब तक मै 140 km लंबा है और उस pipe के अंदर में air pressure को कम रखा जाता है vacuum create करके उससे क्या होता है air pressure कम होने से क्या है किसी भी चीज जैसे गाड़ी अगर कम air pressure में चलेगी तो easily चलेगी उसको जादा जो है energy की requirement नहीं होगी energy जो fuel से generate हो जिसी भी तरह की fuel से generate हो चाहे वो battery से generate हो या चाहे वो बेसिकली आप imagine करो magnets है और magnets जो है उनके ऊपर ये black color का pod जो है वो रहेगा अब जब भी मैं pod बोलूँ तो उसको माल लो एक coach माल लो एक ऐसा चोटा सा जिसमें at least 20-30 जैने बैठ पाए अब वो उसके चुम्ब की अभाव से उपर हलका हलका उपर रहेगा इसको इंग्लिश जो है क्योंकि friction नहीं होता है जमीन और जो actual टायर या जो भी चीज है उसके बीच में क्योंकि contact नहीं होता है तो इसलिए वो जो है उपर चलती है इसलिए वो easily जादा चल पाती है तो उस situation में जो है आपको energy कम लगती है और आप imagine करो energy कम लगने पर मैं आपको एक कहूँ न तो उसके बाद में electric propulsion के मदर से जो ट्यूब है इसके अंदर जो है इसको खीचा जाता है अब ट्यूब में तो air pressure कम होता है लेकिन यह जो pod दिख रहा है आपको काला वाला इसके अंदर air pressure एकदम सही होगा तो इंसानों को कोई problem नहीं हो नहीं आवाली है अब ये कैसे काम क करेगा क्या faiths होंगे उसकी बातें अंदर जाके करते हैं facilities बगरा देखते होगे मैं आपको बताता हूँ तो आईए मैं आपको लेखे चलता हूँ एक exclusive experience पे Virgin Hyperloop 1 का माल लो आप अपनी एक application से आप order करोगे कि भीया मेरे को Hyperloop से Mumbai जाना है और जब इनफ लोग इसमें होंगे तो उसके बाद में जो है आप Hyperloop पूने से Mumbai ले जाएगा इसमें A to B connect होगा मतलब आपको सिधा Mumbai से पूने जाना होगा ऐसे नहीं होगा कि भीया में वो बीच में ल उसके बाद में आप पॉड में आके बैठेंगे तो आप देखिए अंदर Hyperloop में क्या कॉंसक्त है तो बिसिकली कैबि में में भी डिवाजिशन होगा बिजनस क्लास एकानोमी क्लास टाइप आप तरीट कर सकते हैं तो उसके बाद में जब आप अंदर आते हैं तो कुछ इस आपके लिए मोबाइल चार्जिंग होगे रहा भी यहां पे शाद अवेलेबल हो और आपकी सीट्स होगेरा जो इसको होड़ जैसे भी आपको करना है वो अप्शन आपके पास यहां वेलेबल रहेगा सामने की तरफ एक और दिस्प्ले अवेलेबल होगी जिस पर टीवी जो भी वाइटल इंफॉर्मिशन है कि अगला डिस्प्लेशन कितना दूर है वो सब यहां पे अवेलेबल हो सकता है उसके बाद में यह आप ट्रीट कर लो के थोड़ा लोवर क्लास इसका फेर कम होगा अभी जब फेर की बात की जाए तो यहां पे आप ऐसा मान सकते हो कि जो है वो मेट्रो के बराबर होगा तो मेट्रो अगर मुंबई से पुने ट्रैवल करें तो आप यह मानलो के मोटा मोटी मां अन्दाजा बातार हो 500-700 रुपे ऐसा कुछ फेर जो है आप मान सकते है तो इसका ज्यादा फेर नहीं होने माला है यह वर्जिन हैपर लूप का क करना है कि हम जादा फेर नहीं रखेंगे प्लस वह इसको कार को के विली यूज करने वाले हैं तो हो सकता है मुंबई पुना के बीच में अगर आपको कुछ बिजवाना हो को शिप करवाना हो तो आप 5-6 गंटों में शिप करवा सकते हो तो वह भी पॉसिबल चीज हो सकती है तो किसी भी situation में रोकना पड़ जा है तो वह चीज है देखते हैं इंडिया में 2023 यानी की 2023 तक यह बन पाता है या नहीं बन पाता है और अकर बन पाए तो बहुत ही वहत्री इंजिस होगी I hope मैं आपको दे पाऊं फर्स डेमो जब महां पे open हो वैसे 12 km के लिए लिए लो कर सकते हैं अगली वीडियों तो कि दोस्तों हमेट पहनेगे सीट वैल पहने हैं सुक्ष चलिए धन्यवाद